Hello Namaskar dosto, एक बार फिर से स्वागत है आपका अपने YouTube channel study fifty four Mainpuri में। डियर फ्रेंड्स, अभी हमारा हिंदी में क्या चल रहा है, संधि चल रही है और संधि में मैं आपको swar sandhi एंड व्यंजन संधि पढ़ा चुकी हूँ। तो आज हम लोग नेक्स्ट संधि के बारे में पढ़ेंगे, विसर्ग संधि के बारे में। तो आज हमारा टॉपिक क्या रहेगा, विसर्ग संधि। ठीक है, विसर्ग संधि की हम सबसे पहले डेफिनेशन लिखेंगे। डेफिनेशन के बाद हम वन बाई वन करके रूल डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो चलिए हम लोग चलते हैं। सबसे पहले आप हेडिंग डालेंगे विसर्ग संधि। अब विसर्ग संधि की आप डेफिनेशन लिखेंगे। ठीक है, लिखिए यहाँ पर परिभाषा। परिभाषा आप हेडिंग डालिए। अब लिखिए इसमें, यदि विसर्ग के बाद विसर्ग के बाद कोई स्वर या व्यंजन, ठीक है, देखिए अभी ट्रिक वाइज भी आपको मैं आ, ये डेफिनेशन लिखवाने वाली हूँ, बट अभी हम लोग मेथड वाइज थोड़ा सा देख लेते हैं। तो लिखिए आप, यदि विसर्ग के बाद कोई स्वर या व्यंजन आए तो क्या हो जाता है, तो वहां पर जो विसर्ग में विकार उत्पन्न होता है उसे ही हम क्या कहते हैं, विसर्ग संधि कहते हैं। तो जो विसर्ग में विकार उत्पन्न होता है उसे क्या कहते हैं, विसर्ग संधि कहते हैं। ठीक है, उसे विसर्ग संधि कहते हैं। ठीक है, अब हम लोग देखेंगे ट्रिक वाइज। ट्रिक क्या बताई थी मैंने आपको, जितनी भी संधि पढ़ाई है सभी संधियों में एक ही ट्रिक बताई है। ट्रिक क्या बताई है, प्रथम शब्द का अंतिम वर्ण प्लस अंतिम शब्द का प्रथम वर्ण, इनके अकॉर्डिंग ही आपको बस वर्ड याद रखनी है। ठीक है, तो हम विसर्ग की डेफिनेशन भी ट्रिक वाइज याद कर लेते हैं। कैसे आप ट्रिक बनाएंगे देखिए, विसर्ग, ठीक है, विसर्ग, विसर्ग को आप कैसे लिखते हैं, ये दो बिंदी जो इस तरह से लगाते हैं किसी वर्ड के सामने, इसे ही क्या कहते हैं, विसर्ग कहते हैं। ठीक है, तो विसर्ग प्लस स्वर या व्यंजन। ठीक है, इस तरह से शॉर्ट में डेफिनेशन लिखेंगे। अब इन इस तरह की संधि करने से जो विकार उत्पन्न हो, यहां पे लिखेंगे उत्पन्न विकार उत्पन्न विकार को ही क्या कहते हैं हम? विसर्ग संधि कहते हैं, विसर्ग संधि। ये तो हमारा एक शॉर्ट तरीका था डेफिनेशन याद करने का, यानी कि डेफिनेशन याद करने का सिर्फ ये एक फार्मूला है जो अगर आप याद कर लेंगे तो आप डेफिनेशन कभी नहीं भूल सकते विसर्ग संधि की, ठीक है। तो ये आप स्टार लगाइए यहाँ पर। ये क्या है, एक ट्रिक है जो आपको मैंने बता दी, ठीक है। चलिए यहां तक आप स्क्रीनशॉट लीजिए, उसके बाद हम लोग नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट हम लोग पढ़ेंगे वन बाय वन करके रूल्स, ठीक है। तो रूल्स भी पढ़ लेते हैं विसर्ग संधि के। देखिए आप लोगों को जितने भी वर्ण हैं उनके बारे में नॉलेज होना बहुत जरूरी है। तो मैं बहुत ही जल्द आपको वर्ण की वीडियो भी देने वाली हूँ जिसमें आपको वर्ण के बारे में कंप्लीट नॉलेज मिलने वाली है, ठीक है। वर्ण क्या होते हैं, कितने टाइप के वर्ण होते हैं, कौन कौन से वर्ण स्वर के आधार पर विभाजित किए गए हैं और ध्वनि के अकॉर्डिंग भी विभाजित किए गए हैं। तो सारे वर्ण के बारे में जब आप अच्छे से जानकारी पा लेंगे तो ये वर्ण भी याद करने में आपको क्या होगी, आसानी होगी, ठीक है। चलिए देख लेते हैं पहला रूल क्या है हमारा। फर्स्ट रूल है हमारा विसर्ग का ओ में परिवर्तन। क्या लिखेंगे आप? विसर्ग, यानी कि ये विसर्ग है, का ओ में क्या परिवर्तन, ठीक है। लिखिए विसर्ग का ओ में परिवर्तन। अब ये हमारा क्या है, रूल नंबर फर्स्ट है। इसके बारे में आप लिखेंगे, क्या लिखेंगे देखिए, रूल नंबर फर्स्ट में लिखना है। रूल नंबर फर्स्ट में क्या लिखना है कि जैसे ही क्या आएगा, जैसे ही विसर्ग हो और उसके बाद क्या हो, देखिए विसर्ग हो, ये हमारा विसर्ग हो और उसके बाद क्या हो, इसके बाद क्या हो, छोटा आ हो या फिर वर्ग का तीसरा या पांचवा या इसके बाद या चौथा, यहां पर पहले चौथा लिख लीजिए, उसके बाद फिफ्थ, या या को हो क्या हो, अंतस्थ व्यंजन हो, अंतस्थ व्यंजन हो, या फिर अंतस्थ व्यंजन हो। अंतस्थ व्यंजन कौन कौन से थे, आपको प्रीवियस वीडियो में बताए थे, या, व, र, ल, ह। ओके, ये हमारे क्या थे, अंतस्थ व्यंजन थे। ठीक है, तो अगर हमारे थर्ड थर्ड कौन सा हमारा वर्ड होगा, थर्ड हमारा वर्ड कौन सा होगा होगा क, ख, ग, ठीक है, घ, उसके बाद ञ, ठीक। ये हमारे क्या है, third, fourth and fifth word है। अगर ये आ जाते हैं या फिर अंतस्थ व्यंजन कोई भी आ जाता है तो क्या हो जाता है, तो जो विसर्ग है इसका ओ हो जाता है। संधि करने पर विसर्ग का ओ हो जाता है। ये हमारा रूल नंबर फर्स्ट था। ठीक है, तो रूल नंबर फर्स्ट हमने पढ़ लिया। अब हम लोग इसके एग्जाम्पल पढ़ लेते हैं। एग्जाम्पल के बारे में आप पढ़ेंगे तभी आपको सारी चीजें अच्छे से कंफर्म हो जाएंगी। यानी कि फर्स्ट एग्जाम्पल हमारा क्या है, फर्स्ट एग्जाम्पल है मनोधन अनुकूल। मन धन अनुकूल, ठीक है। अब देखिए मन, मन के आगे क्या है, विसर्ग है, यानी कि यहाँ पर विसर्ग संधि है। अब ये विसर्ग के बाद क्या आया है, छोटा आ आया है, यानी कि इस रूल्स को फॉलो कर रहा है। अब ये क्या हो जाएगा, ओ हो जाएगा। विसर्ग जो है वो हमारा ओ हो जाएगा। अब ये ओ किसे कंप्लीट करेगा, प्रीवियस वीडियो में मैंने जैसे संधि पढ़ाई है सेम वही रूल अप्लाई करना है आपको। ये किसे कंप्लीट करेगा, प्रथम शब्द को कंप्लीट करेगा। ओ, ओ कहाँ जाएगा, प्रथम शब्द के पास जाएगा, यानी कि विसर्ग का ओ करना है बस। अब हम आपको करके बताते हैं संधि। देखिए कैसे लिखेंगे आप, मन, अब ओ इसमें जोड़ना है तो आपने मात्राएं तो पढ़ी हैं, मनो हो जाएगा। ठीक है, क्या हो जाएगा, मनो हो जाएगा। अब ये आ मैंने बताया था जो अंतिम शब्द का प्रथम वर्ण होता है वो क्या हो जाता है, डिनोट कर दिया जाता है, यानी कि वो खत्म हो जाता है। तो ये हमारा खत्म हो गया, क्या बचा, नुकूल बचा है। आप नुकूल सेम जोड़ दीजिए, ठीक है, मनोनुकूल। इस तरह से ये का बन ये क्या बन गया आपका, संधि करने के बाद शब्द प्राप्त हुआ है। ठीक है, तो ये आपका मनोधन अनुकूल का मनोनुकूल क्या मिला, शब्द मिल गया। अब मान लिया ये हमारा शब्द दे दे और संधि विच्छेद करने के लिए बोल दे तो आप कैसे करेंगे। देखिए बाई चांस ये शब्द आपको दे दिया, अब बोल रहा है कि संधि विच्छेद कीजिए, तो आप संधि विच्छेद करेंगे तो कैसे करेंगे। देखिए मनोनुकूल, ठीक है, अब इसमें आप किस तरह से तोड़ सकते हैं वर्णों को। देखिए मनो, मन तो ऐसे तोड़ सकते हैं, और नुकूल आप इधर लिख लीजिए, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर इस टाइप की कोई संधि नहीं है, जो छोटा आ के बाद क्या आ जाए, अनुकूल, यहाँ पर लिखेंगे अनुकूल, ठीक है। तो ये क्या है, विसर्ग है हमारा ना। अब विसर्ग के बाद क्या आया है, स्वर आया है, यानी यहाँ पर है तो विसर्ग संधि, बट यहाँ पर विसर्ग नहीं लगी है, तो आपको विसर्ग लगानी होगी तभी विसर्ग संधि होती है। विसर्ग संधि की एक खास पहचान है कि प्रथम शब्द का जो अंतिम वर्ण होगा उसके सामने विसर्ग अवश्य लगा होगा, यानी कि अट्ठानवे परसेंट आपको एग्जाम्पल इस टाइप का मिलेगा, दो परसेंट कोई ऐसा एग्जाम्पल होगा जिसमें विसर्ग नहीं भी लगे हो सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से आप क्या कर लेंगे, ये संधि विच्छेद कर लिया। तो ये आपको क्या मिल गया, एक मीनिंगफुल वर्ड भी मिल गए। मन, मन का मतलब हमारा मन, अनुकूल का मतलब किसी किसी भी चीज के निकट होना, उसके अनुकूल होना, ठीक है। तो ये हमारा क्या हुआ, फर्स्ट एग्जाम्पल कंप्लीट हुआ। सेकेंड एग्जाम्पल देख लेते हैं। सेकेंड एग्जाम्पल आपको समझाते हैं क्या है, तप धन बल, ठीक है। तप धन बल, तप धन बल लिखेंगे आप तो विसर्ग के बाद व आ गया है, यानी कि अंतस्थ व्यंजन का ये रूल्स फॉलो कर रहा है, यानी कि ओ हो जाएगा। अब ओ किसे कंप्लीट करेगा, इस तप को पूरा करेगा, पा को, यानी कि आप क्या लिखेंगे, तपो बल, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर मैंने इस शब्द को डिनोट कर दिया है और यहाँ पर ये शब्द डिनोट नहीं हुआ है। क्यों नहीं हुआ है, देखिए क्यों नहीं हुआ है, क्योंकि आप यहाँ पर अगर आप आ की मात्रा को जोड़ेंगे तपोधन बल, तो यहाँ पर अगर आप आ की मात्रा को जोड़ते तो क्या आ के आ की कोई मात्रा होती है, छोटा आ की कोई मात्रा नहीं होती है, ये मात्रा विहीन होता है, इसलिए इसे हम डिनोट कर देते हैं। लेकिन यहाँ पर क्या है, ये हमारा अंतस्थ व्यंजन है और अंतस्थ व्यंजन को अगर आप खत्म कर देंगे तो क्या हो जाएगा, इस शब्द का ही मीनिंग चेंज हो जाएगा, इस शब्द का अर्थ परिवर्तित हो जाएगा। इसलिए हम क्या करेंगे, तप धन बल में ब को डिनोट नहीं करते हैं, ठीक है। तो तपो बल हमारी क्या हो जाती है, संधि हो जाती है। अगर तपो बल से संधि विच्छेद करना हो तो आप क्या करेंगे, तपो को क्या करेंगे, तप, तप लिखेंगे आप, धन बल लिख देंगे, ठीक है। अब क्या है, ये एक मीनिंगफुल वर्ड है हमारे, और विसर्ग इसलिए लगाएंगे क्योंकि हमारा पा क्या है, विसर्ग है, और पा के बाद विसर्ग के बाद क्या आ गया है, वा आ गया है, अंतस्थ व्यंजन आ गया है, यानी कि विसर्ग संधि के ये फर्स्ट रूल को फॉलो कर रहा है। यहाँ पर हमारी विसर्ग संधि है, तो हम विसर्ग संधि को ध्यान में रखते हुए फर्स्ट रूल क्या है हमारा, ओ हो जाता है, तो ओ को ध्यान में रखते हुए ही आप संधि विच्छेद कर पाएंगे, ठीक है। वैसे आपको एक चीज और बता दूं, विसर्ग संधि में आपको ज्यादातर संधि के से क्वेश्चन नहीं आते हैं, संधि से क्वेश्चन नहीं आते हैं। क्वेश्चन कहाँ से आते हैं, जो हमें शुद्ध वर्तनी शब्द आते हैं, वहां पर हमें शुद्ध वर्तनी शब्द में इस संधि विच्छेद को अगर आप पढ़ लेंगे तो वहां पर आपसे गलती नहीं होगी, हंड्रेड परसेंट गलती नहीं होगी, ठीक है। तो इस तरह से टू एग्जाम्पल समझा दिए। एक और एग्जाम्पल लिख लीजिए, थर्ड एग्जाम्पल है प धन, यहाँ पर थर्ड एग्जाम्पल है प धन, थर्ड एग्जाम्पल क्या लिखेंगे, द, प धन द। अब ये क्या हो जाएगा, पयोद। ये भी एग्जाम्पल में बहुत आता है, एग्जाम में बहुत ज्यादा आता है ये पयोद। तो पयोद शब्द का संधि विच्छेद क्या होगा, प धन द, ठीक है। आगे विसर्ग लगाना बिल्कुल ना भूलिए, विसर्ग तो आपको लगाना ही है, ठीक है। तो ये क्या हुआ, ये हमारे फर्स्ट रूल कंप्लीट हुआ विसर्ग संधि का, ठीक है। चलिए चलते हैं नेक्स्ट सेकंड रूल पर। सेकंड नंबर रूल क्या है, बहुत केयरफुली आपको समझना है, ठीक है। चलिए चलते हैं, यहाँ पर आप स्क्रीनशॉट लीजिए। देखिए नेक्स्ट हमारा रूल नंबर टू क्या है, विसर्ग का श श श में परिवर्तन, यानी कि ये हमारा श एंड छोटा सा एंड बड़ा सा में परिवर्तन किस तरह से होगा विसर्ग का, ठीक है। तो ये आप रूल नंबर सेकंड को समझ रहे हैं। अब देखिए किस तरह से होगा। देखिए मान लिया कि विसर्ग के बाद, ठीक है, विसर्ग के बाद क्या आ गया, विसर्ग के बाद क्या आ गया, च या छ आ गया, ठीक है। तो क्या हो जाता है, बड़ा श हो जाता है। अब अगर विसर्ग के बाद विसर्ग के बाद टा ठ पा फ क या ख या टा या ठ या पा या फ, इतने वर्ण आ जाते हैं तो क्या हो जाता है, तो हमारा क्या हो जाता है, ये वाला षटकोण वाला श हो जाता है, ठीक है। उसके बाद विसर्ग के बाद यदि क्या आ जाता है, विसर्ग के बाद यदि ता या था आ जाता है, तो क्या हो जाता है, छोटा श हो जाता है। ठीक है, तो ये तो हमारे रूल हैं। अब देखिए याद करने का तरीका आपको बताती हूँ। च या छ आपको याद रखना है कैसे। मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में जब मैंने आपको व्यंजन संधि पढ़ाई थी तो मैंने आपको बताया था वहां पर आधा च हो जाता था जब श शब्द आता था, तो यहाँ पर उल्टा याद करना है, च या छ आएगा तो श पूरा हो जाएगा। ठीक है, ये याद करना है। और उसके बाद विसर्ग के बाद अगर क ख ट ठ प फ ये आता है तो क्या हो जाता है, षटकोण वाला श हो जाता है। और विसर्ग के बाद अगर ता या था आता है तो क्या हो जाता है, श हो जाता है, छोटा सा। ठीक है, तो ये हमारे रूल्स के अकॉर्डिंग वर्ण परिवर्तित हो जाते हैं, विसर्ग से श श श हो जाता है। ठीक है, अब इस तरह से हम एग्जाम्पल को समझ लेते हैं। फर्स्ट एग्जाम्पल क्या है हमारा, फर्स्ट एग्जाम्पल है निधन चय, निधन चय। अब क्या हो जाएगा देखिए, विसर्ग के बाद च आ गया, रूल नंबर फर्स्ट को फॉलो कर रहा है, तो रूल नंबर फर्स्ट में च आ गया तो क्या हो जाएगा, श हो जाएगा, यानी कि विसर्ग के बाद च आ गया, अब क्या हो जाएगा, श हो जाएगा। अब ये श किसे पूरा करेगा, इसको पूरा करेगा। ठीक है, तो आप क्या लिखेंगे, ये हमारे ये हमारे क्या है, ये हमारे हलंत हो जाता है, सॉरी यहाँ पर हलंत हो जाता है। ठीक है, तो ये हमारा हलंत हो जाता है, तो क्या लिखेंगे आप, नि धन आधा श एंड चय, यानी निश्चय शब्द आपको प्राप्त हो जाता है। इस तरह से निश्चय शब्द जब आपको मिल जाता है तो ये हमारा संधि कंप्लीट हो गया। एग्जाम्पल नंबर फर्स्ट, निधन चय, निधन चय यानी निश्चय। अब एग्जाम्पल नंबर टू देखेंगे। एग्जाम्पल नंबर टू में लिखेंगे निधन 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 छल। अब देखिए, अब नी के बाद छ आ गया यानी आधा श हो जाता है, तो आधा श हमारा किस किसे कंप्लीट करेगा, नी को कंप्लीट करेगा, यानी कि आप क्या लिखेंगे, देखिए आप लिखेंगे निश्चय। ठीक है, इस तरह से ये शुद्ध वर्तनी है, निश्चय। ठीक है, यहाँ पर मात्रा वगैरह नहीं लगाना है आपको, ना डंडा लगाना है, ना पूरा लिखना है, कुछ नहीं करना है। हलंत वाला श है, इसका मतलब आधा श है, और आधा श आपको नी में जोड़ देना है बस। ठीक है, अब थर्ड एग्जाम्पल ले लेते हैं। थर्ड एग्जाम्पल है निधन कपट।
अब देखिए रूल नंबर सेकंड, ये तो है रूल नंबर फर्स्ट, ये है रूल नंबर सेकंड और ये है रूल नंबर थर्ड। अब देखिए रूल नंबर सेकंड को फॉलो कर रहा है निधन कपट, विसर्ग के बाद का आ गया, यानी कि क्या हो जाएगा, षटकोण वाला शा हो जाएगा। अब जब षटकोण वाला सा हो जाएगा तो ये किसे पूरा करेगा, षटकोण षटकोण वाला शा किसे, नी को पूरा करेगा, यानी कि क्या हो जाएगा हमारा, निष्कपट। ठीक है, निष्कपट लिखेंगे आप, निष्कपट। ये हलंत है, ठीक है, हलंत, षटकोण वाला श हलंत लिखा है, इसका मतलब आधा षटकोण वाला श लिखना है, निष्कपट। ठीक है, तो ये शुद्ध वर्तनी है। कुछ लोग ऐसे भी इसे लिख लेते हैं लेकिन वो शुद्ध वर्तनी नहीं है। ये ये क्या है, ये गलत है। निष्कपट ऐसा नहीं लिखा जाएगा। ये हमारा शुद्ध शुद्ध वर्तनी शब्द क्या है, निष्कपट। षटकोण वाला श यहाँ पर जुड़ेगा। ठीक है, तो ये एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से जितने भी एग्जाम्पल मैं लिखवा रही हूँ बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है डियर फ्रेंड्स, और आप इन एग्जाम्पल्स के ही रूल याद रखेंगे और इन्हीं में से आपको डेफिनेटली एग्जाम में मिल जाएगा कोई ना कोई एग्जाम्पल, क्योंकि मैं ये प्रीवियस वीडियो में आए हुए एग्जाम्पल यहाँ पर लेकर आपको समझा रही हूँ। ठीक है, तो इस तरह से हमारा रूल नंबर सेकंड भी कंप्लीट होता है। अब रूल नंबर सेकंड भी कंप्लीट हो गया, आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। इसके बाद हम लोग नेक्स्ट चलते हैं। ठीक है, देखिए देखिए dear friends, rule number third हमारा क्या है, विसर्ग का र हलंत हो जाना। यहाँ पर हलंत लगा हुआ है, र हलंत हो जाना। ठीक है, तो आधा र हमारा विसर्ग जो है आधा र में परिवर्तित हो जाएगा। ये हमारा रूल नंबर थर्ड है। तो देख लेते हैं रूल नंबर थर्ड में किस तरह से परिवर्तित होता है। देखिए आप लिखिए, अगर विसर्ग से पहले कुछ वर्ड याद करने पड़ेंगे। ठीक है, विसर्ग से पहले छोटा आ या बड़ा आ या छोटा ई या बड़ा ई, यानी कि जो स्वर है हमारे वही याद रखने हैं, या छोटा ई बड़ा ई या छोटा उ बड़ा उ, इनमें से कोई भी विसर्ग से पहले मतलब स्वर आ जाए। ठीक है, क्या है ये हमारे स्वर हैं। विसर्ग से पहले यदि स्वर आ जाए, यानी छोटा आ बड़ा या छोटी बड़ी छोटा उ बड़ा उ, ठीक है, ये हमारे स्वर आ जाए तो क्या हो, उसके बाद क्या होना चाहिए। विसर्ग से पहले के ये वर्ण है, यानी कि विसर्ग से पहले स्वर हो, उसके बाद क्या हो, उसके बाद अगर छोटा आ या छोटा उ या बड़ा उ, ठीक है, क्या लिखेंगे आप, उसके बाद बड़ा आ या छोटा उ या बड़ा उ, और क्या हो, third fourth and fifth word हो, थर्ड फोर्थ, ठीक है, फोर्थ एंड फिफ्थ, इनमें से कोई भी हो, या फिर अंतस्थ व्यंजन हो, या फिर क्या हो, अंतस्थ व्यंजन हो, तो क्या हो जाता है, ये ये जो विसर्ग है हमारा वो र हलंत में परिवर्तित हो जाता है। ठीक है, विसर्ग हमारा र हलंत में परिवर्तित हो जाता है। ये हमारा रूल है। आपको बस क्या याद रखना है, विसर्ग से पहले स्वर आ जाए या फिर विसर्ग के बाद हमारा जो दीर्घ स्वर है वो आ जाए, या फिर थर्ड फोर्थ फिफ्थ जो वर्ण मैंने अभी आपको बताए कौन कौन से, ग घ य, ग घ य, ठीक है, ये आ जाए, या फिर अंतस्थ व्यंजन आ जाए य र ल व श, ठीक है, तो ये आ जाए तो क्या हो जाता है, विसर्ग जो है वो र हलंत में परिवर्तित हो जाता है। चलते हैं एग्जाम्पल पर। एग्जाम्पल नंबर फर्स्ट क्या है हमारा, एग्जाम्पल नंबर फर्स्ट है निधन आशा। एग्जाम्पल नंबर फर्स्ट क्या है हमारा, निधन आशा आशा। अब ये विसर्ग जो है वो र हलंत में परिवर्तित होगी। अब र हलंत किसे कंप्लीट करेगा, नी को कंप्लीट करेगा, यानी कि ये क्या हो जाएगा, निराशा। ठीक है, ये क्या हो जाएगा, ये बड़ा आ हमारा पहले से ही यहाँ पर मौजूद है, यानी कि ये जो हमारा र हलंत है वो वो किसे किसे कंप्लीट कर रहा है, नी को कंप्लीट करेगा, लेकिन नी में हम र हलंत नहीं जोड़ सकते क्योंकि हमारा मीनिंग मीनिंगफुल वर्ड नहीं मिल पाएगा। तो आप बड़ा आ जो है वो हम रा में जोड़ देंगे। ठीक है, तो देखिए रा हमारा यहाँ पर हमने लिख लिया हलंत, और बड़ा आ का जो मात्रा थी वो हमने लगा दी, तो इस तरह से निराशा शब्द हमें प्राप्त हो गया। एग्जाम्पल नंबर टू लिखेंगे। एग्जाम्पल नंबर टू क्या है हमारा, निधन जन। अब देखिए ये विसर्ग जो है क्या आ गया, ज आ गया, यानी कि हमारा क्या है ये ये भी हमारा एक व्यंजन है। ठीक है, विसर्ग के बाद स्वर आए या व्यंजन आए, ये तो एक कॉमन परिभाषा है। यहाँ पर क्या आ गया, व्यंजन आ गया ज, तो विसर्ग हमारा किस में परिवर्तित हो जाएगा, र हलंत में परिवर्तित हो जाएगा। अब र हलंत हमारा किस तरह से देखिए कंप्लीट करेगा नी को, तो क्या शब्द मिलेगा, नि निर्जन। र हमारा यहाँ पर आ जाएगा, तो जन जोड़ लेंगे, उसके बाद ये हमारा मीनिंगफुल वर्ड मिल जाएगा, यानी कि निर्जन हमारा शब्द प्राप्त हो जाएगा। इसके बाद देखिए एग्जाम्पल नंबर थर्ड, दो धन जन, दो धन जन, ये क्या हो जाएगा, दुर्जन।
ठीक है, ये क्या हो जाएगा हमारा? दुर्जन हो जाएगा। उसके बाद एग्जाम्पल नंबर फोर लिख लीजिए। एग्जाम्पल नंबर फोर हम लिखेंगे वही धन मुख, वह धन मुख, ये क्या हो जाएगा? बहिर्मुख। बहिर आधा र इस पे टांगना है, उसके बाद मुख ऐसे ही लिख लेना है, क्या हो जाएगा हमारा? बहिर्मुख। इस तरह से चार एग्जाम्पल मैंने आपको जो बताए हैं वो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, यानी कि हमारा रूल नंबर थर्ड भी कंप्लीट हो गया। ठीक है, अब चलिए रूल नंबर थर्ड कंप्लीट होता है, उसके बाद हम rule number fourth and fifth और पढ़ेंगे। रूल नंबर फोर क्या है हमारा? विसर्ग के बाद विसर्ग का लुप्त होना या लोप होना। विसर्ग का लुप्त हो जाना, किस तरह से विसर्ग हमारा लुप्त हो जाएगा, शब्द में कोई भी परिवर्तन नहीं होगा, बस विसर्ग जो है वो लुप्त हो जाएगा। तो देखिए कैसे होगा, रूल भी देख लेते हैं। अगर विसर्ग है और उससे पहले छोटा आ या बड़ा आ आ जाता है, विसर्ग है उससे पहले छोटा आ या बड़ा आ आ जाता है और उसके बाद क्या होता है, भिन्न स्वर आ जाता है, भिन्न स्वर आ जाता है, तो क्या हो जाता है, तो हमारा जो विसर्ग है वो लुप्त हो जाता है। ओके, क्या हो जाता है, विसर्ग लुप्त हो जाता है। एग्जाम्पल देखिए, एग्जाम्पल है, एग्जाम्पल है अता धन एव। अब देखिए अता धन एव, इसे लुप्त, ये लुप्त हो जाएगा। ठीक है, ये विसर्ग जो है वो लुप्त हो जाएगा, यानी अतएव आपको मिल जाएगा शब्द, क्या मिलेगा, अतएव। ये हमारा शुद्ध वर्तनी अतएव शब्द आपको मिल जाएगा अतः धन एव संधि करने पर। ठीक है, तो इस तरह से क्या हुआ, विसर्ग हमारा लुप्त हो गया। अब इसी का सेकंड रूल और देख लेते हैं कुछ। विसर्ग का क्या होना, विसर्ग का दीर्घ होना। विसर्ग का रूल नंबर फाइव लिख लीजिए, विसर्ग का दीर्घ होना। किस तरह से होना दीर्घ, देखिए एग्जाम्पल के थ्रू आपको समझाती हूँ। यदि विसर्ग के बाद, अगर विसर्ग के बाद र आ गया, ठीक है, क्या आ गया, र आ गया, तो ये विसर्ग क्या होगा, दीर्घ दीर्घ मात्रा में परिवर्तित हो जाएगा। ये किसमें परिवर्तित होगा, दीर्घ मात्रा। अब देखिए एग्जाम्पल देखिए, निधन रोग, यानी कि ये शब्द क्या बनेगा, ये जो विसर्ग है वो दीर्घ मात्रा में परिवर्तित होगा, नी बन जाएगा एंड रोग ऐसे ही लिख लेंगे, नी रोग शब्द बन जाएगा। ठीक है, तो ये हमारा एग्जाम्पल इसी का फिफ्थ नंबर रूल का एग्जाम्पल नंबर फर्स्ट हुआ। ठीक है, तो इस तरह से ये भी रूल हमने पढ़ लिया, fifth rule. And sixth rule पर क्या, सिक्स रूल क्या है हमारा, विसर्ग का ज्यों का त्यों रहना। ठीक है, विसर्ग का ज्यों का त्यों रहना। विसर्ग में ऐसे लिख लीजिए, विसर्ग में कोई परिवर्तित कोई परिवर्तन ना होना, ये लिखेंगे आप, कोई भी परिवर्तन नहीं होगा विसर्ग में। वो कहां पर नहीं होता है ये देख लीजिए, जैसे ही विसर्ग से पहले छोटा आ आ जाए, विसर्ग से पहले क्या आ जाए, छोटा आ आ जाए, और विसर्ग के बाद का या प आ जाए, का या प आ जाए, तो वहां पर क्या हो जाएगा, विसर्ग ज्यों का त्यों रहेगा। ठीक है, ज्यों का त्यों, कोई परिवर्तन नहीं होगा, का या प आ जाए विसर्ग के बाद तो। अब एग्जाम्पल लिखेंगे इसी का, प्रातः धन काल, प्रातः धन काल यानी कि प्रातः काल, ज्यों का त्यों हमारा विसर्ग यही शब्द वर्ण के आगे लगकर आप शब्द लिख लेंगे। ठीक है, जोड़कर। अब देखिए सेकंड नंबर आपको एग्जाम्पल बता देती हूं, अंता धन करण। अब देखिए यहां पर ये विसर्ग है वो ज्यों का त्यों रहेगा, यानी अंताकरण ऐसे ही रहेगा। ठीक है, कोई भी परिवर्तन नहीं होगा। देखिए डियर फ्रेंड्स, यहां से एग्जाम में कंफ्यूजन के लिए पूछ लेते हैं। आप क्या करेंगे, विसर्ग सारे रूल्स जितने भी लिखवाए हैं सब में विसर्ग खत्म हो जाता है, बट ये प्रातःकाल और अंतःकरण दो एग्जाम्पल हैं, इन्हीं से पूछता है। तो ये क्या है, ये सेम जैसा विसर्ग होता है वो ज्यों का त्यों लिख लिया जाता है जब विसर्ग के बाद क या प आ जाता है। ये क और प याद रखना है, वहां पर आपको विसर्ग नहीं हटाना है। बस ये हमारे सिक्स रूल थे विसर्ग संधि के, जो मैंने आपको बहुत अच्छे से डिस्कस करके बताए हैं। तो डियर फ्रेंड्स, अगर आपको फिर भी कोई डाउट है विसर्ग संधि में तो प्लीज कमेंट में, मैं आपके सारे डाउट्स दूर करूंगी। और डियर फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए एंड लाइक और कमेंट करना बिल्कुल ना भूलिए भूलिए क्योंकि आपका फीडबैक मेरे लिए बहुत जरूरी है। तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में डियर फ्रेंड्स, और आज के लिए यहीं तक रखते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए नमस्कार, have a nice day.